दोस्तों आज की Video में मैं आपको YouTube के एक ऐसे फीचर के बारे में बताने वाला हूं जो हम जैसे क्रिएटर्स के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। ये फ़ायदेमंद कैसे साबित होगा और ये फीचर क्या है, सारी चीज़ें मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा। तो यहाँ पे ये जो फीचर है मैं आपको सबसे पहले बता दूँ, ये क्रिएटर्स के लिए है, यानी कि जो वीडियोस बनाते हैं उनके लिए ये फीचर दिया गया है। तो आप सोच रहे होंगे यार ये Youtube का फीचर है तो वाई टी स्टूडियो में मिलेगा, लेकिन नहीं, वाई टी स्टूडियो में ये फीचर नहीं है, ये आपको Youtube एप्लीकेशन में ही देखने को मिलेगा। अब ये Youtube एप्लीकेशन में आया है तो ये फीचर क्या है आप भी जानना चाहते होंगे। लेकिन Video शुरू करने से पहले इस Video को एक लाइक कर दीजिएगा और हमारे YouTube चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलेगा, ताकि आपको YouTube पर आने वाली हमारी सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन रेगुलर मिलती रहे और आपसे कोई भी Video मिस ना हो। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस Video को। तो दोस्तों Youtube में जो ये फीचर हम जैसे क्रिएटर्स के लिए दिया गया है, तो वो जानने के लिए हमें जाना पड़ेगा सबसे पहले Youtube एप्लीकेशन पे। Youtube एप्लीकेशन पे जैसे ही हम आ जाएंगे तो यहाँ आने के बाद मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि जैसे आप प्लस के आइकन पे क्लिक करोगे तो यहाँ क्लिक करने के बाद आपको जो अपलोड Video का सेक्शन दिखाई देता है, इस पर आपको क्लिक करना पड़ेगा। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको अपनी कोई एक Video लेनी होगी, तो हम यहाँ पे अपनी एक Video ले लेते हैं, ठीक है।
तो आज की Video में हम Youtube के एक फीचर के बारे में बात करने वाले हैं जो बहुत से Youtube क्रिएटर्स हैं जो स्टार्टिंग में Youtube चैनल ग्रो करना चाहते हैं।
फॉर एग्जांपल हमने अपनी एक Video यहाँ से सेलेक्ट कर ली है, ठीक है। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, अब आपको नेक्स्ट का ऑप्शन दिखाई देगा, उस पर आपको क्लिक करना है। जब आप नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे आपको प्राइवेट का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है इस पे आपको क्लिक करना है। तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको एक नया फीचर यहाँ पे दिखाई देगा, जैसे कि अभी आप यहाँ पे देख सकते हो ये एक नया फीचर यहाँ पे Youtube की तरफ से हम जैसे क्रिएटर्स के लिए दिया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हो आपको यहाँ पे टिक करने का ऑप्शन मिल रहा है, यानी कि आप इसे चाहो तो इनेबल कर सकते हो या फिर चाहो तो इसे डिसेबल भी रख सकते हो, बट यहाँ पे इनेबल करने में ही हमारा फ़ायदा है। वो कैसे, यहाँ पे आप फीचर में देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है notify me in the studio app when checks complete. अब यहाँ पे आपको समझ में नहीं आ रहा होगा ये फीचर क्या है, बट मैं आपको समझा दूं कि ये फीचर वही फीचर है जो आपको Y T studio desktop version में दिखाई देता है जब आप वीडियोस अपलोड करते हो। उससे होता क्या है कि जब आप Video अपलोड करते हो, अगर उस पर कोई Copyright क्लेम या कॉपीराइट स्ट्राइक आने वाली होती है तो वो आपको Video अपलोड करने से पहले ही पता चल जाता है। जी हाँ, पहले ही आपको पता चल जाएगा कि आपकी ये Video सही नहीं है, सुटेबल नहीं है, कोई Copyright क्लेम है या फिर किसी भी तरह का कोई रिस्ट्रिक्शन है। तो सारी जानकारी आपको पहले मिल जाती है Video को पब्लिश करने से पहले। दोस्तों जब आप Video अपलोड कर देंगे तो नोटिफिकेशन बार में आपको जब Video पूरी अपलोड हो जाएगी तो नोटिफिकेशन बार में एक मैसेज दिखाई देगा, जहां आपको लिखा हुआ दिखाई देगा कि आपकी Video पे कोई स्ट्राइक है या कोई Copyright क्लेम आया हुआ है या नहीं आया हुआ है। दोस्तों आज की Video में सिर्फ इतना ही था। उम्मीद करता हूं आपको Video में बताई गई जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अगर आपको Video अच्छी लगी तो Video को लाइक कर दीजिए और हमारे Youtube चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि आपको Youtube पर आने वाली हमारी सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन रेगुलर मिलती रहे और आपसे कोई भी Video मिस ना हो। मिलते हैं हमारी नेक्स्ट Video में, तब तक के लिए धन्यवाद।